हलो फ्रेंड वेल्कम टू चाहत क्रेशन नीटिंग के नए डिजाइन सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आज मैं आपको यह डिजाइन बनाना सिखाऊंगी इस डिजाइन को बनाने के लिए हम 18 के मल्टिपल फंदे लेंगे और 9 फंदे हम एक्स्टर अर रखेंगे 1st row 9 फंदे उल्टे बनाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 धागा पीछे 3 फंदे हम सीधे बना लेंगे 1 2 3 धागा आगे 3 फंदे उल्टे बनाएंगे 1 2 3 धागा पीछे अब यहाँ पे हम 3 फंदे सीधे बना लेंगे 1 2 3 धागा आगे 9 फंदे उल्टे बनाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 धागा पीछे 3 फंदे सीधे 1 2 3 3 तीन फंदे उल्टे 1 2 3 धागा आगे 9 फंदे उल्टे बना लेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 फंदे 2 रो और रॉंग साइड की हर रो में हम सभी फंदे उल्टे उल्टे बना के उस रो को कंप्लीट करेंगे सभी फंदे उल्टे उल्टे बना के हम रोंग साइड की सभी रोस को कंप्लीट करेंगे ऐसे इस रो को आप कंप्लीट कर लिजिए थर्ड रो नाइन फंदे उल्टे बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एक नाइन तीन फंदे सीधे बनाएंगे धागा आगे तीन फंदे उल्टे वन टू थ्री तीन फंदे सीधे धागा आगे नाइन फंदे उल्टे बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एक नाइन तीन फंदे सीधे वन टू थ्री तीन फंदे उल्टे वन टू थ्री तीन फंदे सीधे वन टू थ्री अब ये लास्ट में हम नौ फंदे उल्टे बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एक नाइन नेक्स्ट अम फोर थ्रो में सभी फंदे उल्टे उल्टे बनाके फोर थ्रो को कम्प्लीट कर लेंगे उसे आप कम्प्लीट कर लीजिए फिफ्थ रो नाइन फंदे उल्टे बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एक नाइन अब यहां पे हम तीन फंदे सीधे बना लेंगे वन टू थ्री तीन फंदे उल्टे वन टू थ्री तीन फंदे सीधे हैं नाइन फंदे उल्टे बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एक नाइन तीन फंदे सीधे रो तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीध हैं, और नाइन फंदे उल्टे बना लेंगे, इसके बाद हम 6th row सभी फंदे उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट कर लेंगे, उसे आप कंप्लीट कर लीजिए, 7th row 6 फंदे उल्टे बनाएंगे, 6 फंदे उल्टे बना लेंगे, यह 6 फंदे हमने उल्टे बना लिये हैं, अब यहाँ पे हम यह 3 फंदे ऐसे पीछे की तरफ उतार देंगे, नेक्स्ट हम 3 फंदे इस नीडल पे लेंगे, ऐसे, अब यह पीछे की तरफ उतारे हुए 3 फंदे हम इस नीडल पे लेंगे, अब इन फंदों को भी हम दुबारा इस नीडल पे लेके जाएंगे, अब यह 3 फंदे हम उल्टे बनाएंगे, 1, 2, 3, धागा पीछे, अब यह 3 फंदे हम सीधे बना लेंगे, 1, 2, 3, धागा आगे, अब यह 3 फंदे हम उल्टे बनाएंगे, 1, 2, 3, अब यहां पे हम यह नक्स्ट 3 फंदे आगे की तरफ रखेंगे, ऐसे आगे की तरफ इने उतार देंगे, और यहां से 3 फंदे हम इस नीडल पे ले लेंगे, बैक साइट से, अब यह आगे की तरफ उतारे हुए 3 फंदे, बापिस हम इस नीडल पे लेंगे, और यह फंदे भी हम इस नीडल पे ले लेंगे, अब यह 3 फंदे सीधे बनाएंगे, और यह 3 फंदे हम उल्टे बनाएंगे, अब नेक्स्ट हम 3 फंदे उल्टे बनाएंगे, 1, 2, 3, अब यहां से 3 फंदे, ऐसे 3 फंदे हम पीछे की तरफ उतार देंगे, और नेक्स्ट तीन फंदे इस नीडल पे लेंगे, और ये पीछे की तरफ उतारे हुए फंदे हम, इस नीडल पर ले लेंगे, ऐसे, अब ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, तीन फंदे सीधें, तीन फंदे उल्टे, नेक्स्ट तीन फंदे हम, आगे की तरफ उतार देंगे, ऐसे, और यहाँ से तीन फंदे हम, इस नीडल पर ले लेंगे, अब ये उतारे हुए तीन फंदे बापिस इस नीडल पर लेंगे, अब इन तीन फंदों को भी हम, इसी नीडल पर ले लेंगे, ये तीन फंदे सीधे बनाएंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, अब ये लास्ट के 6 फंदे हम, ये भी उल्टे बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 6, नेक्स्ट हम, एर्थ रू में, सबी फंदे उल्टे उल्टे बनाके, एर्थ रू को कंप्लीट कर लेंगे, उसे आप कंप्लीट कर लीजिए, एर्थ रू कंप्लीट करने के बाद, हमारे ये डिजाइन प्लीट हो चुका है, इसके बाद फिर से हम इसे 1st row से 8th row तक आगे repeat करेंगे Thank you